Hello everyone, welcome to Profound Education. आज के इस वीडियो में हम अपना अगला Question देखेंगे Integration का। तो ये गिवन Question है बुक से ही और ये आपका Question पेपर में भी आया हुआ है, एग्जाम पेपर में। सॉल्व करते हैं इस Question को। सबसे पहले अगर आप देखोगे तो यहाँ पर क्या है, x प्लस वन का whole square by x minus one का whole square dot d x. अब यहाँ पर ये p बाई क्यू की फॉर्म में है, ये एक रैशनल फंक्शन तो है, लेकिन क्या ये इम्प्रॉपर या प्रॉपर रैशनल फंक्शन है? नहीं। यहाँ पर दोनों की डिग्री सेम है, दोनों की डिग्री सेम है, पावर टू है, पावर टू है, राइट। तो डिग्री सेम है तो हम इसको Partial Fraction से सॉल्व नहीं कर पाएंगे, हम इसको सब्स्टिट्यूशन का यूज करके सॉल्व करेंगे। तो वही सेम चीज नीचे अभी हमने क्या देखा कि हम इसको Partial Fraction से क्यों नहीं सॉल्व करने वाले हैं। हमने देखा था कि Partial Fraction से हम दो तरीके से सॉल्व करते हैं, तीन केसेस होते हैं हमारे पास और दो तरीके के हमारे पास Rational Functions होते हैं, जिसमें, जिसमें डिनोम, जो डिग्री ऑफ डिनोमिनेटर अगर वो बड़ा है तो वो आपका एक फंक्शन बनेगा रैशनल फंक्शन, और अगर दूसरा, अगर आपका, अ, न्यूमरेटर का डिग्री ऑफ पावर बड़ा है तो उसमें वो आपका दूसरा रैशनल फंक्शन बनेगा। तो दो टाइप के फंक्शन हमने देखे थे, लेकिन यहाँ पर हमारे पास डिनोमिनेटर एंड न्यूमरेटर दोनों की पावर, डिग्री ऑफ पावर क्या है यहाँ पे टू हो गई, तो जो कि सेम है। तो इसके लिए हमारे पास कोई भी केस नहीं था, तो तीनों केसेस हमारे उन्हीं के लिए थे, इम्प्रॉपर और प्रॉपर Rational Functions के लिए। तो अभी हम इस Question को सॉल्व करेंगे Substitution Method से। हमारे पास अभी तक दो ही मेथड्स हमने सीखे हैं, एक तो Substitution Method और दूसरा, एक तो आप डायरेक्ट, अगर डायरेक्ट आपको गिवन Question है और वो Integration में फॉर्मूला लगा के अप्लाई करके Integrate हो पा रहा है तो आप उसको Integrate कर लेंगे, नहीं तो आप Substitution Method का यूज करेंगे। वहां पर हो सकता है कोई वेरिएबल पुट करने से वो सब्स्टिट्यूट होने के बाद Integrate हो पाए। देन थर्ड हमने सीखा Partial Fraction, कि Partial Fraction आपको कब यूज करना है, वो भी हमने इसके लिए भी सेपरेट वीडियो इनिशियली स्टार्ट किया था बना के, और वो आपका चैनल पे अपलोड है, playlist में आपको मिल जाएगा। अब ये हम अगर Partial Fraction से नहीं कर सकते हैं तो हम सब्स्टिट्यूशन अप्लाई करेंगे। क्या मैंने कहा था आपको, डिनोमिनेटर को हम रिड्यूस करने का ट्राई करते हैं, तो डिनोमिनेटर को पुट करेंगे, x minus one is equals to t करेंगे, डिफरेंशिएट बोथ साइड्स क्या है, वन आया is equals to d t by d x, d x is equals to d t हो जाएगा ये, ठीक है, हमें इतना स्टेप क्लियर है। तो इसकी जगह मैं क्या लिख सकती हूँ, टी की पावर टू, राइट, लेकिन यहाँ पर क्या है, एक्स प्लस वन है, यहाँ पर x की फॉर्म तो अभी भी रहेगी क्योंकि हम x माइनस वन को t लिख सकते हैं, लेकिन x प्लस वन को तो हम t नहीं लिख सकते, राइट। तो x की वैल्यू निकालने के लिए मैं यहाँ पर इसको कुछ इस तरीके से लिख रही हूँ t की टर्म्स में, इसको राइट हैंड साइड लेके जा रही हूँ तो क्या हो जाएगा t प्लस वन। तो x की जगह पे मैं क्या लिख सकती हूँ, t प्लस वन लिख सकती हूँ। तो ऊपर जो मेरा न्यूमरेटर है x की जगह पर मैं क्या लिख सकती हूँ, t प्लस वन प्लस का वन इसमें ऑलरेडी है टर्म में, तो हम उनको साथ में ऐड कर लेंगे वन वन को, एंड होल का square dot d t, right. ऐसे हमारी टी की, टी की फॉर्म में ये गिवन, इक्वेशन आ जाएगी। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसको कुछ इस तरीके से लिख लिया है। वन प्लस वन क्या हो जाएगा, टू, टू का स्क्वायर कर लेंगे बाय टी का square dot d t. A plus B का whole square, a square plus b square, two का स्क्वायर करेंगे क्या आएगा, फोर आएगा, प्लस टू ए बी, तो two multiply by a which is t, b which is two, तो two into two into t क्या हो जाएगा, फोर टी। हमने इसको एक्सपैंड कर लिया फॉर्मूला से। एक्सपैंड करने के बाद अब हम इनको अलग अलग कर सकते हैं, राइट। तो t square by t square हो जाएगा, plus four by t square हो जाएगा, प्लस तीसरा फॉर्म क्या होगी, four t by t square dot d t सबके साथ। देखते हैं इसको, t square by t square क्या होगा, वन डॉट डी टी, क्योंकि कैंसिल हो गया, प्लस ऐसा तो नहीं है यहाँ पे कुछ नहीं बचा, यहाँ पर वन बचा है, राइट। तो वन डॉट डी टी हमने यहाँ लिख लिया, प्लस फोर हमने बाहर लिख लिया, ये हो जाएगा one by t square. T को Integrate करने के लिए मैं ऊपर लिख लूंगी इसको एक्स की पावर एन वाले फॉर्मूला में मैं Integrate करूंगी, देन प्लस टी से टी कैंसिल तो ये वन बाई टी बचा, राइट। टी से टी कैंसिल तो वन बाई टी, नीचे दो टी थे ना तो एक टी बचा यहाँ पे, तो वन बाई टी हो गया डॉट डी टी। देन उसके बाद हम इसको Integrate कर लेंगे। वन को Integrate करके हमें क्या मिलता है, वेरिएबल मिलता है। तो अगर वो टी की टर्म्स में तो हम टी लिख देंगे यहाँ पे, लेकिन अगर यहाँ पर ये डिफ्रेंशिएट हो रहा होता तो क्या होता, जीरो होता, राइट। लेकिन यहाँ पे ये Integrate हो रहा है तो हम इस पर टी लिख देंगे, प्लस फोर इंटू में इसको हम एक्स की पावर एन वाले फॉर्मूला में Integrate कर रहे हैं, तो one by n plus one, तो minus two plus one into में टी की पावर माइनस टू प्लस वन मतलब एन प्लस वन, सॉल्व कर लेंगे, प्लस ये क्या हो जाएगा लॉग का टी प्लस सी। सॉल्व करते हैं फर्दर, ये हो जाएगा माइनस का वन, ये हो जाएगा टी की पावर माइनस वन। तो मैंने इसको क्या किया, यहाँ पर ये माइनस वन हो जाएगा, तो जो मेरी फर्स्ट टर्म के बाद साइन है वो माइनस का हो जाएगा, राइट।
तो फर्स्ट टर्म के बाद जो मेरा ये साइन है ये प्लस का है, यहाँ पर माइनस का साइन हो जाएगा ये, एंड ये कुछ इस तरीके से लिखा जा सकता है। यहाँ पे मैंने इसको सीधा ही टी की जगह पे x माइनस वन पुट कर दिया एंड देन माइनस वन, तो ये नीचे आ जाएगा। तो क्या लिखा, four by x minus one plus का four log x minus one, t की जगह पर हमने x माइनस वन रिप्लेस कर दिया, प्लस का सी। तो ये हमारा इसका अगला Question था Integration का, और इसको हमने क्यों Substitution Method से सॉल्व किया ये हमने देखा अपनी स्टार्टिंग में। और ऐसे ही क्वेश्चंस, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, अगर आप इनकी प्रैक्टिस करेंगे एक एक करके, अगर आप कोशिश करेंगे कि कैसे हम इसको सब्स्टिट्यूशन से यूज़ कर रहे हैं, कैसे हम इसको Partial Fraction से यूज़ कर रहे हैं, तो इससे आपकी प्रैक्टिस होगी और Question करने में आप ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे फिर। और पेपर में आप जितना जल्दी ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस से पहले करके रखेंगे उस, उस टाइम पर आप बिना गलती किए पूरा Question सॉल्व कर सकते हैं और पूरे कॉन्फिडेंस के साथ। तो आज की वीडियो में इतना ही था। हम अपनी अगली वीडियो में मिलेंगे, उस वीडियो में हम Integration के और भी क्वेश्चंस देखेंगे। Thank you.